Hello friends, welcome to my study feed channel. दोस्तों, आज का टॉपिक है मनुष्य की आयु के आधार पर विकास की अवस्थाएं। कि आयु के आधार पर विकास की कितनी अवस्थाएं हैं, तो वो गर्भावस्था से ही प्रारंभ होती है और शिशु अवस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था, प्रौढ़ावस्था, वृद्धावस्था समाप्त हुए हुए होते हुए अंतिम मृत्यु पर तक जाती है। तो हम सबसे पहले बात करेंगे शुरू से, गर्भावस्था। गर्भावस्था यानी जिसे Pre Natal भी कहते हैं, ये जन्म से पूर्व की अवस्था होती है और इसमें विकास बहुत ही तेज गति से होता है, यानी छह हफ्ते पश्चात भ्रूण अवस्था शुरू हो जाता है। विकास तेज गति के साथ वजन भी बढ़ता है और पेशी दिमागी तंत्र बढ़ने लगता है, पेशियां और दिमागी तंत्र छह हफ्ते के पश्चात। और तीन महीने के पश्चात कुछ गतियां शुरू हो जाती है, जैसे कि सिर हिलाना, पैर व कलाई मोड़ना आदि। अब बात करते हैं शिशु अवस्था की। शिशु अवस्था जिसे Infancy बोलते हैं, ये जीरो से दो वर्ष तक होता है, जीरो से दो वर्ष तक। Infancy का लैटिन भाषा का शब्द है जिसका अर्थ है बोलने में असमर्थ। Infancy कैसा है? लैटिन भाषा का शब्द है जिसका अर्थ है बोलने में असमर्थ। शिशु जब जन्म लेता है तो बोलने में असमर्थ होता है, इसलिए इस काल को Infancy बोला जाता है, यानी बोलने में असमर्थ। शिशु अवस्था जीरो से दो वर्ष। विकास की दर समान व लगातार होता है, तीव्र विकास होता है इसमें शिशु अवस्था में, ठीक है। जैसा कि देखेंगे शिशु एकदम शून्य होता है, लेकिन कितना जल्दी वो लौटना पलटना, चीजों को ऑब्जर्व करना, इधर से उधर देखना, अपने घर के माहौल के अनुसार सब कुछ इतना तेज सीखता है कि आगे चल के हमारी सीखने की गति तेज हो जाती है। उसी तरह से अगर सीखने की प्रक्रिया चलता रहे तो बहुत ऊंचा स्थान पर इंसान पहुंच सकता है। लेकिन जो हमारी शिशु अवस्था होता है उसमें विकास की दर और सीखने की जो प्रक्रिया होती है तीव्र होती है, ठीक है। वृद्धि विकास की दोनों की दर, ठीक है। नेक्स्ट है बाल्यावस्था। शिशु अवस्था के बाद क्या होता है? बाल्यावस्था जीरो शिशु अवस्था यानी Infancy काल है जो जीरो से टू ईयर यानी टू टू वर्ष तक। आ, दूसरा है, तीसरा है बाल्यावस्था जिसे कहते हैं childhood, ठीक है। बाल्यावस्था को क्या बोलते हैं? Childhood. अब जीरो से दो वर्ष तक तो शिशु अवस्था हो गया, तो childhood क्या होगा? तीन से तेरह या चौदह वर्ष तक, ठीक है। तीन से तेरह चौदह वर्ष तक बाल्यावस्था होता है, ठीक है।
तो इसमें लड़कियों के लिए तेरह वर्ष और लड़कों के लिए चौदह वर्ष, ठीक है। लड़कियों के लिए तीन से तेरह वर्ष बाल्यावस्था और लड़कों के लिए तीन से चौदह वर्ष बाल्यावस्था, ठीक है। इसमें तीन वर्ष से वीर्य यानी रज की उत्पत्ति की आरंभ होने तक की अवस्था होती है, यानी लड़कियों में पहले, यानी कि यह अवस्था जो है किशोरावस्था के पूर्व की अवस्था तक होता है। यह अवस्था जो है लड़कियों में पहले और लड़कों में बाद होती है, यानी लड़कियों में इस अवस्था में वृद्धि विकास सब चीजें जो होता है लड़कों से थोड़ा ज्यादा होता है, ठीक है। बाल्यावस्था को भी तीन भागों में बांटा गया है। प्रारंभिक बाल्यावस्था यानी अर्ली childhood, जिसे तीन से छह वर्ष तक कहा गया है। मध्य बाल्यावस्था मिडिल childhood, जिसे सात से आठ वर्ष रखा गया है। अंतिम बाल्यावस्था यानी लेट childhood, जिसे नौ से तेरह चौदह वर्ष या रखा गया है। लड़कियों के लिए तेरह वर्ष, लड़कों के लिए चौदह वर्ष। और इस एज को प्यूबर्टी या प्री Adolescence भी बोलते हैं, यानी कि किशोरावस्था की पूर्व की अवस्था बोला जाता है, ठीक है। इसको ध्यान में रखिएगा। तो कभी-कभी पूछता है कि प्यूबर्टी ईयर यानी कि तेरह से चौदह साल के, ग्यारह से तेरह या नौ से तेरह या बारह से चौदह वर्ष के एज को क्या कहा जाता है, तो वो तरुणावस्था या प्राग किशोरावस्था या प्यूबर्टी या प्री Adolescence बोला जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है किशोरावस्था, जिसे Adolescence बोलते हैं या टीन एज भी कहते हैं, ठीक है। किशोरावस्था को Adolescence या टीन एज कहते हैं। लैटिन भाषा में इसका अर्थ है, Adolescence का लैटिन भाषा में अर्थ है परिपक्व होना, ठीक है। Adolescence का लैटिन भाषा में क्या अर्थ है? परिपक्व होना। किशोरावस्था में बच्चे क्या हो जाते हैं? परिपक्व हो जाते हैं, वो बच्चे नहीं रह जाते हैं, ठीक है। किसी भी चीज को सोच समझ के करने की शुरू कर देते हैं, ठीक है। तो इसका एज है तेरह से चौदह से आरंभ होकर अठारह उन्नीस वर्ष तक, ठीक है। तेरह चौदह से आरंभ होकर अठारह उन्नीस वर्ष तक। कहने का तात्पर्य है कि लड़कियों में तेरह से अठारह उन्नीस वर्ष तक और लड़कियों में चौदह से, लड़कों में चौदह से अठारह उन्नीस वर्ष तक, ठीक है। एक किशोरावस्था या Adolescence टीन एज होता है, ठीक है, जिसको कहते हैं परिपक्व एज भी कहते हैं, ठीक है, परिपक्व एज भी कहते हैं, ठीक है। और नेक्स्ट है प्रौढ़ावस्था, जिसको कहते हैं Adulthood. एडल्ट यानी वो प्रौढ़ हो गया है, एकदम परिपक्व हो गया है, ठीक है। तो इसे क्या कहते हैं? एडल्ट। हम लोग अभी जैसे कि तैयारी आप लोग कर रहे हैं टीजीटी की, आप लोग प्रौढ़ावस्था में हैं, एडल्ट है यानी पूर्ण परिपक्व है, ठीक है। तो प्रौढ़ावस्था में क्या है, किसी का कहते हैं इसको Adulthood, यानी उन्नीस बीस वर्ष से आरंभ होकर संतान उत्पत्ति की अवस्था तक के काल को प्रौढ़ावस्था बोला जाता है। इसको तीन भागों में डिवाइड किया गया है। प्रारंभिक प्रौढ़ावस्था अर्ली Adulthood उन्नीस बीस से चालीस वर्ष तक, मध्य प्रौढ़ावस्था मिडिल Adulthood इकतालीस से पैंसठ वर्ष तक, अंतिम प्रौढ़ावस्था यानी लेट Adulthood छाछठ से संतान उत्पत्ति की क्षमता समाप्त होने तक। ठीक है, तो इसको वृद्धावस्था की प्रारंभिक आयु भी बोला जाता है, अंतिम वृद्धावस्था, अंतिम प्रौढ़ावस्था को यानी अर्ली ओल्ड एज भी बोला जाता है। ठीक है, लेट Adulthood को। ठीक है, नेक्स्ट है वृद्धावस्था। तो वृद्धावस्था संतान जिसे ओल्ड एज भी बोला जाता है, इसको संतान उत्पत्ति की क्षमता समाप्त होने से लेकर मृत्यु तक की अवस्था को कहते हैं। तो आप इतना में समझ गए होंगे कि हमारी गर्भावस्था जिसे Pre Natal बोलते हैं, जिसमें जन्म से पूर्व होता है, और शिशु अवस्था Infancy जीरो से टू वर्ष, जिसमें वृद्धि विकास की प्रक्रिया बहुत तेज होती है। Infancy का लैटिन भाषा में शब्द है बोलने में असमर्थ। बाल्यावस्था childhood तीन से तेरह चौदह वर्ष तक, ठीक है, किशोरावस्था से पूर्व की अवस्था तक। अन्य से किशोरावस्था जो है तेरह चौदह से आरंभ होगा अठारह उन्नीस वर्ष तक। लैटिन शब्द Adolescence या टीन एज भी बोलते हैं किशोरावस्था को। और Adolescence का लैटिन शब्द है परिपक्व होना। एंड प्रौढ़ावस्था Adulthood जो है उन्नीस उन्नीस बीस वर्ष से प्रारंभ होकर संतान उत्पत्ति की अवस्था तक। और वृद्धावस्था जो है संतान उत्पत्ति के समाप्त होने से लेकर मृत्यु तक की अवस्था। तो ये विकास के आयु के आधार पर विकास की अवस्थाओं के बारे में आप समझ गए होंगे। तो बस आपको ये ध्यान में रखना है कि कौन सा एज कितने साल तक का है और किसमें वृद्धि विकास की अवस्था तेज है, किसमें क्या है, इसको ध्यान में रखना आपको जरूरी है। एक आध क्वेश्चन इस पार्ट से भी पूछ लिया जाता है और ये अवश्य ही पूछा जाता है, जैसा कि आप प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व करते होंगे तो आपको खुद ही समझ में आता होगा।
तो दोस्तों ये था एक छोटा सा वीडियो हमारे आयु की विकास की अवस्थाओं के बारे में, जिससे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, इसलिए इसको इग्नोर करना मैंने जरूरी नहीं समझा। तो दोस्तों आपको समझ में अवश्य आया होगा, तो इस वीडियो को दोस्तों तक भी शेयर कीजिए और जो भी आपके मन में डाउट हो तो कमेंट में ज़रूर बताइए। एंड चैनल पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।